भारत सरकार का सिर्फ एक फैसला जिसने पूरी दुनिया की निगाहें भारत की ओर झुका दी है। जी हाँ दोस्तों, Intel जो दुनिया की सबसे बड़ी सेमीकंडक्टर कंपनी है, वो भारत के अंदर 15 सेमीकंडक्टर और Electronics manufacturing यूनिट्स को लगाने वाली है। ये भारत के इतिहास में सबसे बड़ी सेमीकंडक्टर इन्वेस्टमेंट होने वाली है, वो भी एक अकेली कंपनी के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, जब से भारत को semiconductor manufacturing हब बनाने की बात की गई है और देश में सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले manufacturing के लिए लगभग छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की नीति को मंजूरी दी गई है, तब से दुनिया की हर एक बड़ी कंपनी भारत के अंदर सेमीकंडक्टर और Electronics मैन्युफैक्चर करने के लिए पूरी तरीके से उत्सुक हो चुकी है। और अगर हम अकेले Intel की बात करें तो इनका सिर्फ रेवेन्यू 77 बिलियन यूएस डॉलर का है। तो रिसेंटली आई रिपोर्ट्स के मुताबिक माने तो भारत में Intel के आते ही देश के IT और Electronics मिनिस्टर Ashwini Vaishnaw जी ने ट्वीट के जरिए जानकारी शेयर की और उन्होंने Intel का स्वागत भारत में किया। इसी के साथ में Ashwini Vaishnaw जी बताते हैं कि आजकल की चल रही छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज में Electronics यूज किया जाता है और सेमीकंडक्टर उसका बहुत बड़ा हिस्सा है। Intel और भारत के बीच हुई इस डील से जो एंगेजमेंट हो काफी ज्यादा बढ़ेगी, जिससे silicon semiconductor fab, display fab, compound semiconductor, silicon photonics, sensor fab, semiconductor packaging and semiconductor designing, ये सारी चीजें बहुत ही बड़े स्केल पर की जाएंगी और जिसके लिए 15 manufacturing यूनिट देश के अलग-अलग हिस्सों में लगाई जाएंगी। और अगर हम भारतीय स्तर पर बात करें तो इंटीग्रेटेड सर्किट, चिपसेट सिस्टम और सेमीकंडक्टर लिंक डिजाइन के लिए 100 भारतीय कंपनियां पार्टिसिपेट कर रही हैं, जिसमें 20 से भी ज्यादा कंपनियों ने इन्वेस्टमेंट की अनाउंसमेंट कर दी है। इसी के साथ में हर दिन कोई ना कोई विदेशी कंपनी भी इस भारत की बड़ी अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना चाहती है, जिसलिए हम देख पा रहे हैं कि चाहे वो ताइवान हो, कोरिया हो, जापान हो या यूएस हो, इन सभी देशों की कंपनियां भारत की इस पीएलआई स्कीम के तहत होने वाली डिस्प्ले और semiconductor manufacturing में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही हैं। सो Intel के द्वारा लिया गया ये अब तक का सबसे बड़ा फैसला है, क्योंकि ये यूएस की कंपनी है और यूएस और चाइना के बीच में इस समय थोड़ी सी अनबन बनी हुई है, जिसलिए यूएस की कुछ कंपनियां अपनी manufacturing और असेंबलिंग यूनिट्स चाइना से हटा करके अलग-अलग कंट्रीज में शिफ्ट कर रही हैं, जिसमें वो बड़े पैमाने पर भारत को फोकस करके काम कर रही हैं। और इसी के चलते Intel India के अंदर अपनी 15 manufacturing यूनिट्स को लगाएगी। इससे पहले यूएस की कंपनी एप्पल के द्वारा भी फैसला लिया गया है कि वो आईफोन 13 के कुछ बेसिक एडवांस पार्ट और कंप्लीट आईफोन्स को भी भारत के अंदर मैन्युफैक्चर करेंगे और वो उनकी manufacturing यूनिट चाइना से शिफ्ट होकर भारत में आ रही है। सो यूएस की कंपनी Intel के द्वारा लिए गए इस बड़े फैसले के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।